हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सातवीं कक्षा के एक इम्पोर्टेंट चैप्टर मृदा के बारे में पढ़ेंगे। मृदा अर्थात मिट्टी, जिससे हमें जीवन के लिए आवश्यक सभी पदार्थ प्राप्त होते हैं। आप सभी जानते हैं मिट्टी में पेड़ पौधे और वन उगते हैं, जिनसे हमें भोजन और कपड़ा मिलता है। पेड़ पौधों से हमें जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन मिलती है और मिट्टी से ही हमें आश्रय या मिट्टी में ही सभी जंतुओं को आश्रय प्राप्त होता है। अर्थात मिट्टी में, मृदा में जीवन के लिए जो सभी आवश्यकताएँ हैं वो हमें मिलती हैं। मृदा परिच्छेदिका अर्थात Soil Profile क्या होती है? मिट्टी की मृदा की जो विभिन्न परतें होती हैं उनको हम मृदा परिच्छेदिका कहते हैं। आपने कभी देखा होगा मिट्टी को गहराई तक खोदते हैं तो मृदा में अनेक परतें होती हैं, उन परतों को मृदा परिच्छेदिका कहते हैं। मिट्टी में ह्यूमस, जल, मृत्तिका, बालू, बजरी आदि होते हैं। मृदा में उपस्थित सड़े गले जैव पदार्थ ह्यूमस कहलाते हैं। गले सड़े पदार्थ पेड़ पौधों के जो भाग हैं, जंतुओं के मरने के बाद, एक्सक्रीशन के बाद जो पदार्थ बन, बचते हैं गले सड़े, वो मृदा में ह्यूमस कहलाते हैं। और ये ह्यूमस मृदा की उपजाऊ शक्ति को, उर्वरा शक्ति को बढ़ाते हैं। मृदा का निर्माण कैसे होता है? पवनों की सहायता से, जल तथा जलवायु की अनेक क्रियाओं से, चट्टानों या कह लीजिए शैलों के टूटने से मृदा का निर्माण होता है। इन शैलों के टूटने को अपक्षय कहते हैं। अपक्षय शैलों या चट्टानों के टूटने को कहते हैं। और ये चट्टानें टूटती हैं पानी, वायु या जलवायु की अनेक क्रियाओं के फलस्वरूप। किसी मृदा की प्रकृति उन शैलों पर निर्भर करती है जिनसे ये मृदा बनती है, और ह्यूमस की मात्रा या ह्यूमस किस प्रकार का उसमें मिला हुआ है उस मृदा में, मृदा की प्रकृति उस पर निर्भर करती है। अर्थात मृदा की प्रकृति दो जो दो चीज़ों पर निर्भर करती है, जिन शैलों से निर्माण हुआ है उन शैलों पर और ह्यूमस की मात्रा पर मृदा की प्रकृति निर्भर करती है। मृदा परिच्छेदिका की विभिन्न परतें संस्तर स्थितियाँ कहलाती हैं। मृदा परिच्छेदिका की जो विभिन्न परतें हैं उनको संस्तर स्थितियाँ कहते हैं।
ए संस्तर स्थिति यह सबसे ऊपर की मृदा होती है, शीर्ष मृदा होती है, जिसमें अनेक जीव आश्रय लेते हैं, बिल बनाकर रहते हैं। इसमें पौधे की जड़ें होती हैं। ए संस्तर स्थिति गहरे रंग की, ह्यूमस और खनिज बहुत अधिक मात्रा में होते हैं। जल धारण करने वाली ये संस्तर स्थिति है, उर्वर होती है, इनमें पेड़ पौधे उगते हैं। पौधों को पोषण प्रदान करने वाली परत ए संस्तर स्थिति है। बी संस्तर स्थिति को हम मध्य पर, परत भी कह देते हैं। शीर्ष मृदा के नीचे वाली परत होती है। इनमें बी संस्तर स्थिति में कम ह्यूमस होते हैं, खनिज काफ़ी मात्रा में होते हैं। ये कुछ कठोर और सघन होती है, अधिक घनत्व वाली मिट्टी होती है, कठोर होती है। उसके बाद सी संस्तर स्थिति आती है, जो शैलों के, पत्थरों के, या कह लीजिए पहाड़ी, पहाड़ों के टुकड़ों से, चट्टानों के टुकड़ों, छोटे-छोटे ढेलों से बनी होती है सी संस्तर स्थिति। शैलों के बीच-बीच में दरारें भी होती है। इस परत के नीचे आधार शैल होते हैं। आधार शैल का मतलब जो चट्टाने हैं उनका आधार यहीं पे होता है, जो कठोर होती है। शैल कणों व ह्यूमस का निर्माण मृदा कहलाता है। शैल कणों व ह्यूमस का मिश्रण, शैल कण जो छोटे-छोटे चूरा है, चट्टान के टुकड़े और ह्यूमस, इनका मिश्रण मृदा कहलाता है। मृदा अनेक प्रकार की होती है। बलुई मृदा, जिन, जिस मृदा में शैल कणों का आकार बड़ा होता है उसको बलुई मृदा कहते हैं, क्योंकि शैल कणों का आकार बड़ा होता है, उनके बीच-बीच में जो जगह होती है वहाँ वायु भरी होती है, इसलिए यह मृदा बलुई मृदा सुवातित होती है, वायु से भरी हुई होती है, शुष्क होती है और हल्की भी होती है क्योंकि इनके बीच में वायु के, वायु भरी होती है। नंबर दो, मृण्मय मृदा, इसमें बारीक कणों का अनुपात अपेक्षाकृत अधिक होता है। बलुई कणों में जो शैल कणों का आकार बड़ा होता है, मृण्मय मृदा में शैल कणों का आकार बारीक होता है। ये मृदा चिकनी मृदा होती है। नंबर तीन, दुमटी मृदा। दुमटी मृदा दोनों प्रकार की मिट्टी वाली मृदा, अर्थात बड़े कण भी होते हैं इसमें और छोटे कण की मात्रा भी काफी मात्रा में होती है। यह पौधों के लिए सबसे उत्तम मृदा होती है। मृदा के कौन-कौन से गुण होते हैं? मृदा में जल को ग्रहण करने की क्षमता होती है, जल को अवशोषित करने की क्षमता होती है और जल को अवशोषित करने की दर को हम अंतःस्रवण दर कहते हैं। मृदा में जल के अवशोषित करने की दर को अंतःस्रवण दर कहते हैं। यह बलुई में अधिक होती है अंतःस्रवण दर, क्योंकि उसमें उनके बलुई मृदा के कणों के बीच में जगह होती है, स्पेस होती है, तो उसमें अंतःस्रवण की दर अधिक होती है, जबकि मृण्मय मृदा में अंतःस्रवण की दर कम होती है, जिसके कारण मृदा में नमी पाई जाती है। मृदा में नमी अंतःस्रवण के कारण ही पाई जाती है। कौन सी मृदा किस फसल के लिए ज़्यादा उपयोगी है? गेहूं और चने के लिए मृण्मय मृदा और दुमटी मृदा ज़्यादा उपयुक्त है, जबकि धान के लिए मृत्तिका मिट्टी और ह्यूमस समृद्ध, ह्यूमस से समृद्ध मृदा ज़्यादा उपयुक्त है। धान के लिए मृत्तिका और ह्यूमस समृद्ध मृदा ज़्यादा उपयुक्त है, क्योंकि इसे जल धारण करने की क्षमता इसमें अच्छी होती है। दुमटी मृदा मसूर व अन्य दालों के लिए उपयुक्त है। कपास के लिए बलुई व दुमटी मृदा अधिक उपयुक्त है। ह्यूमस हमेशा मृदा की उपजाऊ शक्ति को बढ़ाती है। मृदा अपरदन क्या होता है? मृदा की ऊपरी उपजाऊ परत का जल, पवन या किसी अन्य कारण से हटकर दूर चले जाना, दूसरी जगह चले जाना मृदा अपरदन कहलाता है। मिट्टी की उपजी ऊपरी उपजाऊ परत दूर चली जाती है जल के साथ बहकर या पवन के साथ, हवा के साथ या किसी अन्य कारण से, इसे मृदा अपरदन कहते हैं। मृदा अपरदन हमेशा हानिकारक होती है। मृदा अपरदन को रोकने के लिए हमें अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाने चाहिए, क्योंकि पेड़ पौधों की जड़ें मिट्टी को पकड़कर रखती हैं, उसकी परत को बहकर दूर जाने से रोकती हैं। तो ये था सातवीं कक्षा का मृदा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा, चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने क्लासमेट के साथ वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। Thank you.